नमस्कार दोस्तों, अब आपके लिए एक और नई कहानी लेकर आए हैं। बहू तुम्हारी दो दिन की छुट्टी है तो तुम उड़द की दाल भिगो देना, मैं तुम्हें मसाला बड़ी और पापड़ बनाने सिखा दूंगी। ठीक है मम्मी जी, काजल ने कहा। अरे क्या यह हर समय पापड़ और बड़ी की बातें करती रहती हो? बहू नौकरी करती है, तुम्हारे जैसे चूल्हा चौका करने वाली गृहिणी नहीं है। और हाँ, उसके पापा ने उसे बहुत पढ़ाया लिखाया है। बहू के सामने पति ने जब यह बात कही तो पुष्पा जी का चेहरा शर्म से लाल हो गया और फिर वह बनावटी सी मुस्कान चेहरे पर लाकर बोली कि नौकरी करती है तो क्या, घर के काम सीखना भी जरूरी है। जो चीज़ तुम बहू को सिखाओगी वह बाजार में आसानी से मिल जाती है। पुष्पा जी ने कहा कि जो चीज़ बाजार से मिलती है उसमें घर सा स्वाद नहीं होता और समधन जी को मेरे हाथ की अचार बड़ी पापड़ बहुत ही अच्छे लगते हैं। उन्होंने बहू से कहा था कि अपनी सासू माँ से पूछ कर आना कि वह यह सब कैसे बनाती हैं। यह मुझसे सीख कर अपने मायके जाकर उन्हें बता देगी और उनके लिए अचार बड़ी भी ले जाएगी। तभी बहू ने कहा कि पापा जी, आपको इस तरह मम्मी जी की मजाक नहीं उड़ानी चाहिए, क्योंकि गृहिणी भी किसी से कम नहीं होती। जब वह जवाब दे रही थी तो सासू माँ ने बहू को इशारा करके चुप करा दिया और काजल चुप हो गई। काजल ने दाल भिगो दी और अगली सुबह उठकर दाल पीस दी और बड़े मन से सासू माँ से बड़ी बनाना और पापड़ बनाना सीख रही थी। तभी काजल ने कहा कि माँ, मुझे पापा का इस तरह आपको बोलना ज़रा भी अच्छा नहीं लगता है, उन्हें इस तरह आपका मजाक नहीं उड़ाना चाहिए। तब माँ ने कहा कि जब मैं शादी होकर उनके घर आई थी या तभी से इसी तरह से मेरी मजाक उड़ाते हैं, लेकिन अब मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मेरे पापा ने मेरे दोनों भाइयों को शहर पढ़ने भेज दिया था क्योंकि हमारे घर के आसपास कोई कॉलेज नहीं था, इसलिए मुझे नहीं भेजा। और जब मैं शादी करके यहाँ पर आई तो बड़ी बहू होने के कारण घर की सारी काम की जिम्मेदारी मेरे सर आ गई थी, इसलिए मैं यहाँ आकर भी नहीं पढ़ सकी। सास ने कहा कि बहू, अगली बार छुट्टियों में मैं तुझे आम का अचार बनाना सिखाऊंगी और तुम अपनी मम्मी के लिए भी ले जाना। काजल ने कहा कि ठीक है माँ जी। अगले दिन काजल अपने मायके चली गई और अपनी मम्मी के लिए अचार पापड़ बड़ी भी ले गई। वहाँ पर पड़ोस की औरतों ने थोड़ा सा अचार चखा तो उन्होंने काजल से कहा कि हम बाज़ार से भी तो खरीदते हैं, तुम अपनी मम्मी जी से कहकर हमारे लिए भी अचार बनवा देना। और उन्होंने पाँच सौ रुपये अचार और पापड़ के लिए दे दिए। आकर वह पैसे अपनी सासू माँ को दिए और बोली कि यह आपकी कमाई है, आप इसे अपने लिए कुछ भी ले लेना। पुष्पा जी ने कहा कि मुझे कुछ समझ में नहीं आया। तो काजल ने उन्हें बताया कि पड़ोस में कुछ औरतों ने आपसे अचार और पापड़ खरीदने की बात करी है। पुष्पा जी ने कहा कि अब इस उम्र में मैं यहाँ कहाँ करूँगी। काजल ने कहा कि माँ जी, मैं आपके साथ छुट्टी वाले दिन करवाया करूँगी, बस आप अपना काम शुरू कर दीजिए। ऐसी बातें ज़्यादा दिन छुपी नहीं रहती। एक दिन पुष्पा जी के पति को पता चल गया और वह घर आकर पुष्पा जी को बोलने लगे। तभी काजल ने कहा कि पापा, माँ घर रहकर भी कमा सकती है और वह केवल आप पर ही निर्भर नहीं रह सकती। पहले तो पति थोड़ा गुस्से हुए, लेकिन फिर खुश हो गए। उधर पुष्पा जी ने भी अचार पापड़ बड़ी बनाना शुरू कर दिया। धीरे धीरे उनका काम खूब फैल गया। उन्होंने मोहल्ले की औरतों को भी काम देना शुरू कर दिया था। इसलिए अपने अंदर के हुनर को जगाइए और ज़िंदगी में आगे बढ़िए। कोई भी काम करने के लिए पढ़ाई लिखाई ज़रूरी नहीं होती है। धन्यवाद।